फिर से आ गया है कोरोना, घर पर रहने में ही है सबकी भलाई। अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना। बिग ब्लिस लेकर आएगा 10 मिनट में आपके घर पर दवाई। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।
ये से बात करेंगे सोयाबीन की, तो सोयाबीन का फरवरी वायदा देख रहे हैं कि तिरसठ सौ पचपन पर ट्रेड करता नजर आ रहा है आधे फीसदी की करेक्शन के साथ। सोयाबीन देख रहे हैं रेंज बाउंड देखने को मिल रहा है। सोयाबीन के साथ साथ अगर बात करी बात की जाए अगर अन्य खाद्य तेलों की, बाकी खाद्य तेलों की, तो दूसरे एडिबल ऑयल्स में भी देख रहे हैं कि एक हल्की सी गिरावट बनती नज़र आई है। दरअसल चुनाव आने वाले हैं, सरकार भी नहीं चाहती है कि जो आम जनता है सरकार को महंगाई को लेकर कोसे या फिर महंगाई को लेकर वोटों में कमी देखने को मिले, जिसकी वजह से हमने खाद्य तेलों की कीमतों में कमी आते हुए देखी है। सरकार की प्रयासों का ही नतीजा है कि अभी हाल फिलहाल में जितने भी बड़ी-बड़ी कंपनी थी खाद्य तेलों की, चाहे सोयाबीन का तेल हो चाहे sarson तेल हो, सब में हमने कमी आते हुए देखी है। लेकिन पहले के मुकाबले जो कीमतें हैं अभी भी कम देखने को नहीं मिली है। हालांकि साल 2021 में sarson का रिकॉर्ड उत्पादन बताया जा रहा था और हमने रिकॉर्ड उत्पादन होता हुआ भी देखा, लेकिन तब भी खाद्य तेल की जो कीमतें हैं कम होती नज़र नहीं आई। वहाँ से बात करें सोयाबीन की, तो सोयाबीन में हम देख रहे हैं कि भारत में पहले तो सोपा ने कहा था कि 119 लाख टन का सोयाबीन का उत्पादन हो सकता है पिछले साल के मुकाबले, यानी कि साल 2021 में सोपा ने जब सर्वे किया था सोयाबीन का, तो उत्पादन का अनुमान दिया था कि लगभग 119 लाख टन के आसपास सोयाबीन रह सकती है और 14 से 15 फीसदी साल 2020 के मुकाबले साल 2021 में तेजी रह सकती है सोयाबीन के उत्पादन में। लेकिन अब सोपा ने वो भी आंकड़ा घटा दिया है, 112-113 लाख टन का कर दिया है और 8 फीसदी की तेजी रखी, यानी कि साल 2020 के मुकाबले साल 2021-22 के सोयाबीन के उत्पादन में 8 फीसदी की बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। लेकिन अभी भी देख रहे हैं कि सोयाबीन की जो उपलब्धता है मंडियों के अंदर काफ़ी कम देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से जो पूरे आंकड़े हैं उन पर एक पिक्चर क्लियर नहीं हो पा रही है। यहीं से बात करें अगर विदेशों की, तो विदेशों में देख रहे हैं कि ब्राज़ील और अर्जेंटीना जो साउथ अमेरिका के पार्ट हैं, वहाँ पर सूखे के हालात हैं और ब्राज़ील और अर्जेंटीना के सोयाबीन का जो उत्पादन है वो वैश्विक सोयाबीन के उत्पादन में काफ़ी महत्वपूर्ण स्थिति रखता है, यानी महत्वपूर्ण स्थान रखता है। ऐसा इसलिए क्योंकि अर्जेंटीना और ब्राज़ील सोयाबीन के मुख्य उत्पादक देशों में से एक है और निर्यातक देशों में से भी। अगर ब्राज़ील और अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन कम ज़्यादा रहता है तो उसका असर पूरे ही वैश्विक सोयाबीन पर की सप्लाई पर पड़ता नज़र आता है और फिर वही सोयाबीन की आगे कीमतों को निर्धारित करते हैं। हमने देखा था कि साल 2020-21 में ब्राज़ील और अर्जेंटीना के सोयाबीन की उत्पादन की जो हिस्सेदारी थी वो ग्लोबल सोयाबीन के उत्पादन में यानी कि वैश्विक सोयाबीन में लगभग आधी रही थी। तो इसी बात से अनुमान लगाया जा सकता है कि इस बार जो ब्राज़ील और अर्जेंटीना में वर्तमान में सूखे के हालात बन रहे हैं उसके मद्देनज़र ब्राज़ील और अर्जेंटीना में सोयाबीन के उत्पादन में कटौती जो की गई है वो सोयाबीन की कीमतों में आगे मंदी लाएगी या तेज़ी लाएगी, ये इस पर भी डिपेंड करेगा कि आगे मौसम कैसा रहता है। क्योंकि ब्राज़ील और अर्जेंटीना में अभी करंट में तो सूखा देखने को मिल रहा है, लेकिन जो वेदर फोरकास्टिंग के जो जानकार हैं, जो एक्सपर्ट हैं, जो मौसम विशेषज्ञ हैं वहाँ के, उनका ये भी कहना है कि आने वाले दिनों में ब्राज़ील और अर्जेंटीना में बारिश का भी अनुमान लगाया जा रहा है कि ब्राज़ील और अर्जेंटीना में आने वाले कुछ दिनों में बारिश भी देखने को मिल सकती है। तो यानी कि लगभग एक महीने के अंदर अंदर सोयाबीन की जो पिक्चर है वो क्लियर होती नज़र आ सकती है। सोयाबीन का आगे रुझान कैसा रहेगा, कैसा नहीं रहेगा, ये अभी वहाँ पर अर्जेंटीना और ब्राज़ील में बारिश कितनी होती है कितनी नहीं होती है इस पर भी डिपेंड करेगा। अभी अगर बारिश अच्छी होती है तो उत्पादन थोड़ा बढ़ सकता है, ज़्यादा रह सकता है, अगर कम रहती है तो उत्पादन घट सकता है। उसकी भी जानकारी आपको आगे देते रहेंगे जैसे वहाँ पे आंकड़े साफ़ हो जाते हैं और बारिश की स्थिति का पता चलता है। वैसे भी आपको सोयाबीन की विदेशों के बारे में बताते रहेंगे विदेशों में सोयाबीन का क्या हाल चल रहा है। ओवरऑल अभी कीमतों की बात की जाए तो वैश्विक सोयाबीन की कीमतों में तेज़ी है, विदेशों में सोयाबीन की कीमतों में तेज़ी देखने को मिल रही है। अमेरिका में सोयाबीन की पेराई में बढ़ोतरी देखी गई है, चाइना में सोयाबीन का आयात घटा है, वहीं भारत में किसानों ने सोयाबीन को स्टॉक करके अभी भी रखा हुआ है। भारतीय किसानों को उम्मीद है कि आगे जाके सोयाबीन की कीमतों में तेज़ी देखने को मिल सकती है और इसी उम्मीद में किसानों ने अभी भी सोयाबीन को स्टॉक करके रखा हुआ है।
वार्डरोब को अपडेट है करना, तब बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्सप्लोर है करना। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।